जय हिंद एवरीवन, मैं समीर चौधरी UPSC hindi पे आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग दो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। एक जो है ASEAN, एक ASEAN association of South East Asian nation और दूसरा सार्क, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बेसिकली ये जो ASEAN है ये हाल में ही न्यूज में रहा था। नवंबर जो करंट अफेयर था, नवंबर का इंटरनेशनल रिलेशन वाला जो एक प्रकार, एक प्रकार से पार्ट था, तो उसी का एक प्रकार से जो है ये न्यूज में आया ASEAN वाला। तो ये जो है इस तरह के जो भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं वो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो मैंने सोचा इसको अलग से कवर कर लिया जाए। और अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो इस पे क्वेश्चंस बनते हैं। अच्छा, और ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, जैसे ASEAN एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसमें कौन-कौन से मेंबर्स होते हैं, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हाल में जो इसकी समिट हुई है वो कहाँ पे है, ठीक है, इसका रोल क्या है, ठीक। तो ये सभी चीज़ें जो हैं हम लोगों को समझना बहुत आवश्यक हो जाता है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जाए तो। आप मेरा अप्रोच समझ रहे हैं कि भाई जो भी इस प्रकार से कोई रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है या कोई इस तरह की भाई <clears throat> रिपोर्ट है तो उसको मैं एम्फेसाइज करता हूँ बार बार कि भाई इससे क्वेश्चन बनने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आप साल भर का करंट अफेयर कवर करते होंगे तो कोई ना कोई समिट जो है किसी ना किसी ऑर्गेनाइजेशन की होती रहती है, ठीक है। तो सबसे पहले ASEAN एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, और रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका क्या रोल होता है आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि रीजनल ऑर्गेनाइजेशन किस पर्पज से बनाए जाते हैं, ठीक है। सार्क भी एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और ऐसे कई रीजनल ऑर्गेनाइजेशन हैं जो किसी ना किसी पर्पज से बनाए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए कि ये आपको जैसे ये मैप दिख रहा है, तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए कि ASEAN में कुल मिला के दस कंट्री हैं, जो दस कंट्री हैं जो इसके मेंबर हैं, ठीक है, और जिसका कि नाम यहाँ पे दिया हुआ है Myanmar, Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei और फिलीपींस। तो आपको बिल्कुल इन दस कंट्रीज के नाम जो हैं आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल याद होने चाहिए, ठीक है। पहली बात तो मैंने आपको बता दिया कि आपको जो है इनका नाम याद होना चाहिए, ठीक। दूसरी बात, ASEAN एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है और कोई भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जैसा कि आप देख रहे हैं ये सभी आपस में इनकी बाउंड्री सट रही है, मतलब आपस में इनकी बाउंड्री जो है एक दूसरे से लग रही है। और पहली बात, और दूसरी बात क्या है कि ये एक ज्योग्राफिकल एरिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो कि साउथ ईस्ट एशिया है, ठीक है। इंडिया जो है साउथ एशिया में आता है, इंडिया साउथ ईस्ट एशिया में नहीं आता है। ये बात आपको पहली बात पता होना चाहिए। अगर आपसे एक ऑप्शन एग्जाम में दे दिया जाए इंडिया साउथ एशिया में आता है या इंडिया साउथ ईस्ट एशिया में आता है, तो इंडिया जो है वो साउथ एशिया कंट्री है जिसके नाम पे सार्क रखा गया है, South Asian association of regional corporation. तो सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian association of regional corporation. तो इस पे हम लोग सार्क पे भी हम लोग थोड़ी देर बाद आएंगे, पहले हम लोग ASEAN के बारे में थोड़ा जानते हैं। तो पहली बात मैंने आपको बताया कि रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जो है एक प्रकार से एक ज्योग्राफिकल एंटिटी होती है कि आपस में इनकी ज्योग्राफी जो है कुछ मिल रही है। दूसरी बात, कुछ कल्चरल आइडेंटिटी होती है, समझ रहे हैं ना, कुछ कल्चरल इनकी आइडेंटिटी होती है, ठीक। तो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन मान लीजिए कि कोई रीजन है, अब इन दोनों के बीच में मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि भाई कोई भी दो कंट्री हैं, मान लीजिए कोई भी दो कंट्री हैं, जैसे कि एक ये कंबोडिया है और दूसरा वियतनाम है। फॉर एग्जाम्पल अगर इन दोनों कंट्री के बीच में अगर झगड़ा हो जाए, दो पड़ोसी के बीच में, आपस में ही आपके आसपास पड़ोसी रहते हैं, अगर आप दोनों में झगड़ा हो जाए तो उसको शांत कौन कराएगा? तीसरा पड़ोसी ही तो शांत कराएगा, समझ रहे हैं ना। सिंपली से दिए दो कंट्री हैं, इनमें अगर झगड़ा हो जाए तो इसमें जो भी पड़ोस में जो भी कंट्रीज हैं वो इनको शांत कराएंगे, भाई झगड़ा मत करो, सबके अपने अपने इंटरेस्ट हैं, हम लोग इकोनॉमिकली आपस में प्रॉस्पर कर सकते हैं, समृद्ध बन सकते हैं, तो आपस में क्यों झगड़ा करना। तो ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशन का यही योगदान होता है कि भाई शांति बहाल करें। सबसे पहली बात जो है, सबको शांति चाहिए, पीस चाहिए। जैसे कि अभी रसिया यूक्रेन दोनों का आपस में बॉर्डर लगता है, झगड़ा हो गया तो क्या हुआ, पूरे देश की इकोनॉमी, पूरे दुनिया की इकोनॉमी जो है वो इफेक्टेड हुई। तो दुनिया की पीस के लिए, वर्ल्ड के पीस के लिए, अगर आप वर्ल्ड में पीस चाहते हैं, दुनिया में शांति चाहते हैं, तो सबसे पहली बात क्या है कि रीजनल पीस, वर्ल्ड पीस के लिए क्या चाहिए आपको, रीजनल पीस चाहिए। मतलब एक प्रकार से जो रीजन है, जो एरिया है, उसमें शांति होना चाहिए। तो ASEAN जो है उसी को पर्पज से बनाया गया, जो साउथ ईस्ट एशिया का, ये सभी के सभी साउथ ईस्ट एशिया की कंट्री हैं, कुल मिला के इसमें दस कंट्री हैं, ठीक है। तो मैंने पहली बात आपको बताया प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपको इन सभी कंट्रीज के नाम याद होने चाहिए, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात आपको क्या पता होना चाहिए कि भाई इस कंट्री, ये जो एसोसिएशन है ASEAN, ये जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बना था, ये कब बना था? तो 1967 के बैंकॉक डिक्लेरेशन, जो कि आपको बिल्कुल नहीं भूलना है कि 1967 के बैंकॉक डिक्लेरेशन, जो कि थाईलैंड का कैपिटल है बैंकॉक, इसको लेके बेसिकली जो है ये बना था ASEAN, ठीक है। और उस समय शुरुआत में सारी की सारी कंट्रीज जो थी उन्होंने फाउंडिंग मेंबर नहीं थी, तो आपको फाउंडिंग मेंबर का भी नाम पता होना चाहिए कि जब ASEAN बना था उस समय कौन सी फाउंडिंग, तो कुल मिला के पांच ही ऐसे फाउंडिंग मेंबर थे। एक इंडोनेशिया था, ठीक है, तो इंडोनेशिया को मैं आईएनडी लिख दे रहा हूँ। इसके अलावा मलेशिया था, मलेशिया और फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड। तो ये पांच ऐसी कंट्रीज थी जिन्होंने मिलकर ASEAN बनाया था। तो ये जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बता रहा हूँ ये सभी आप ध्यान रखिएगा कि भाई ये फाउंडिंग मेंबर्स कौन-कौन सी कंट्रीज थे और 1967 के बैंकॉक डिक्लेरेशन के थ्रू जो है ये इनका फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। तो जब एक ऑर्गेनाइजेशन बनी, धीरे-धीरे उसका एक प्रकार से एक्सपेंशन होता है, समझ रहे हैं ना। तो 1976 में एक <clears throat> treaty हुई जो कि बाली कॉन्फ्रेंस हुआ, <clears throat> बाली इंडोनेशिया में है। तो वहां पे एक प्रकार से कॉन्फ्रेंस हुआ कि भाई हम लोग जो है बाकी कंट्रीज को भी, जो आसपास की कंट्रीज हैं उनको भी हम लोगों को शामिल करना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद 1980s से 1990s के बीच में, मैं आपको थोड़ा इतिहास बता रहा हूँ इस ऑर्गेनाइजेशन का, कि इसके बीच में जो है बाकी कंट्रीज में इसमें इंटरेस्ट दिखाया और इसके मेंबर्स बने। इसके बाद इसके ऑब्जर्वर्स बढ़े जो कि साउथर्न नेशन से थे, बाहर से भी थे, इसके ऑब्जर्वर्स कंट्री भी होते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है, उनकी संख्या बढ़ी।
तो इस प्रकार से एक डेवलप हुआ, जो ASEAN का जो डेवलपमेंट हुआ उसमें जो फिलहाल जो डेवलपमेंट हुआ उसमें ट्रेड एंड सिक्योरिटी, समझ रहे हैं ना कि इस रीजन के ट्रेड एंड सिक्योरिटी और के कोऑपरेशन के लिए एक प्रकार से ये रीजन डेवलप हुआ, समझ रहे हैं ना। तो ट्रेड और सिक्योरिटी के कोऑपरेशन में ये रीजन एक डेवलप हुआ जिसको ASEAN कहा गया और ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। तो फिलहाल ये न्यूज में किस लिए आया उसको लेके हम लोग चर्चा करते हैं, फिर हम लोग ASEAN के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो न्यूज में इसलिए आया कि ASEAN और इंडिया, तो ASEAN की समिट हुई, इंडिया को भी न्योता गया होगा तो इंडिया पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और ये नाइनटीन्थ समिट थी, ये कंबोडिया में हुई। कंबोडिया कंट्री है, जैसा कि आप देख सकते हैं कंबोडिया यहाँ पे है, ठीक है। तो ये कंबोडिया यहाँ पे है, इसी पे यहीं पे जो है ये समिट हुआ जहाँ के इंडिया ने पार्टिसिपेट किया। अब आपको समझ आना चाहिए कि इंडिया और ASEAN का रिलेशन जो है वो कितना पुराना है, समझ रहे हैं ना। तो 1992 में जो है उन्नीस सौ बानवे में इंडिया सेक्टोरल पार्टनर बना। सबसे पहले कोई भी पार्टनर बनता है सेक्टोरल पार्टनर ही बनता है, ठीक है। तो सेक्टोरल पार्टनर बना। फिर 1996 में बातचीत हुई, डायलॉग पार्टनर बना, ठीक है, डायलॉग पार्टनर, ठीक। तो ये आपको पता होना चाहिए कि भाई कब इंडिया जो है इसका इंडिया का क्या पार्टिसिपेशन है, ठीक। फिर 2012 में, 2012 में स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, ठीक। अभी 2022 में जब नवंबर में भी इंडिया मिला है, ASEAN समिट जब हुआ है, वहाँ इंडिया ने बेसिकली क्या कहते हैं पार्टिसिपेट किया है, तो कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप, इसको अपग्रेड करके कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इंडिया ने एक प्रकार से अपग्रेड किया। तो आपको पता होना चाहिए कि इंडिया का रिलेशन जो है फिलहाल कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, जिसमें ढेर प्रकार से अपने रिलेशन को, चाहे ट्रेड हो, चाहे सिक्योरिटी हो, चाहे इकोनॉमी हो, तो चाहे कल्चरल हो, आपस में जो है आपस में रिलेशंस इंप्रूव करने की दिशा में काम किया जाता है, समझे। तो आपको इंडिया का और ASEAN का रिलेशन पता चल गया। तो इंडिया ने सेलिब्रेट किया कुल मिला के 30 साल, और उन्नीस सौ बानवे से देखा जाए तो लगभग 30 years of relationship with ASEAN, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी फैक्ट्स दिए हैं मैंने आपको बता दिया कि 1967 में ASEAN एस्टेब्लिश हुआ था। शुरुआत की पांच कंट्रीज ये थी, इनका ऑब्जेक्टिव था इकोनॉमिक ग्रोथ, जो भी उस रीजन में साउथ साउथ ईस्ट एशिया का जो रीजन है उसमें economic growth, social progress, cultural progress, cultural development, आपस में कल्चरल कोऑपरेशन। और इसके अलावा जो ASEAN है इसमें जो भी हेड ऑफ स्टेट होते हैं, मतलब मान लीजिए अपने हेड ऑफ गवर्नमेंट मान लीजिए जैसे मोदी जी हैं, तो Modi ji head of government हैं, तो बेसिकली जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं इस तरह की कोई भी समिट होती है, ठीक। नेक्स्ट आइए, significance of India ASEAN relation. तो इंडिया का जो कि कुछ पॉलिसीज हैं, जैसे इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी है, इंडिया की एक्ट ईस्ट पॉलिसी यही है कि भाई जब आप मान लीजिए कि यहाँ पे म्यांमार है, इसके बाद यहाँ पे बांग्लादेश है और यहीं पे जो है ये इंडिया इस प्रकार से है, ठीक है। तो इंडिया भी चाहता है कि भाई जो east east Asia, south east Asia, और चाहे इसके और इधर आएंगे तो आपका जो है ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे कहीं ऑस्ट्रेलिया है, इसके ऊपर जो है साउथ कोरिया है। तो किस प्रकार से जो है इन कंट्रीज को, यहाँ पे जापान है तो यहाँ पे जापान है, तो किस प्रकार से जो है इंडिया रिलेशन बनाए, इंडिया को अपना इसी के थ्रू जाना पड़ेगा ना इंडिया को। इंडिया को तो यहीं पे मलक्का स्ट्रेट पड़ता है, इंडिया को ट्रेड करना है तो अगर इंडिया इतना घूम के इंडिया को ट्रेड को नहीं करना है तो इंडिया इसी बीच से पास करना चाहता है, तो इन सभी कंट्रीज से क्या करना पड़ेगा, आपस में रिलेशंस को इम्प्रूव करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको ASEAN के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए। इंडिया जो है इसके थ्रू जाता है और इंडिया का एक प्रकार से स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है इकोनॉमी में। तो इंडिया का एक्ट ईस्ट पॉलिसी हो, चाहे सागर इनिशिएटिव हो, security and growth for all in the Indian Ocean region. तो इंडियन ओशियन रीजन जो है ये इंडिया का साउथ वाला पोर्शन है और ये पूरा इंडियन ओशियन रीजन है। तो सभी के सभी जो है संपन्न रहे, सुखी रहे, उसके लिए ये सागर इनिशिएटिव है कि भाई security and growth for all in the region, ठीक। इसके अलावा कनेक्टिविटी पे ध्यान दिया गया, जैसा कि मतलब कनेक्टिविटी है चाहे डेवलपमेंट है। अब इंडिया का जैसे बेसिकली जो जो भी ये कंट्री है, यहाँ पे इंडिया के जो नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है, नॉर्थ ईस्ट वाला जो पोर्शन है वो चूंकि इसका बॉर्डर लगता है म्यांमार से, फिर उसका बॉर्डर लगता है थाईलैंड से, तो चूंकि अपना नॉर्थ ईस्ट का पोर्शन जो है वो कनेक्ट किया जा सकता है थ्रू लैंड, लैंड के थ्रू, समझ रहे हैं ना कि भाई किस प्रकार से जो है लैंड कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए, उसके लिए बेसिकली इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, ठीक। इसके अलावा कुछ सिक्योरिटी में मैरीटाइम जैसे नेवी के थ्रू जो है जो एक्सरसाइज होती है कॉर्पेट, कॉर्पेट का फुल फॉर्म होता है कोऑर्डिनेटिंग पेट्रोल। अब ये कॉर्पेट इंडिया बांग्लादेश के साथ भी करती है, इंडोनेशिया के साथ भी करती है, थाईलैंड के साथ भी करती है। इसके अलावा सिम्बेक्स, जैसा कि मैंने डिफेंस एक्सरसाइज में डिस्कस किया था, उसमें मैंने बताया था कि भाई ये जितने भी एक्सरसाइज होती हैं उसके बारे में डिस्कस किया था, सभी इंपॉर्टेंट है आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बार बार मैं बोलता हूँ और मैंने कवर भी ऑलरेडी करा रखा है किसी न किसी करंट अफेयर क्लास में। तो बेसिकली ये सिम्बेक्स जो है वो Singapore India Singapore India maritime exercise, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। इसके अलावा आप जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि इंडिया का 90% ट्रेड जो है, इंडिया का 90% ट्रेड जो है वो मलक्का स्ट्रेट, मलक्का स्ट्रेट जो है, स्ट्रेट जो वर्ड यूज होता है ना, इसका मतलब ये होता है कि वाटर बॉडी, स्ट्रेट का मतलब क्या होता है, ऐसी वाटर बॉडी, ऐसी वाटर बॉडी जो दो बड़ी वाटर बॉडी को कनेक्ट करती है, ऐसी वाटर बॉडी जो दो बड़ी वाटर बॉडी को कनेक्ट करती है, ठीक है। तो मलक्का स्ट्रेट जो है ये भी एक वाटर बॉडी है जो कि अंडमान सी, जो कि अंडमान सी, जो कि अंडमान सी, अंडमान सी किसमें आ जाता है, इंडियन ओशियन में आ जाता है, ठीक है। और South China Sea, South China Sea किसमें आ जाता है, पैसिफिक ओशियन में आ जाता है, ठीक है। तो साउथ चाइना सी और अंडमान सी को क्या करती है, कनेक्ट करती है, इसलिए स्ट्रेट है। जैसे इंडिया के नीचे भी पाक स्ट्रेट है, ठीक है, इस प्रकार से आपको पता होना चाहिए। तो इसके थ्रू मलक्का स्ट्रेट के थ्रू जो है काफ़ी ज़्यादा इंडिया का ट्रेड होता है, इसके थ्रू जाता है 90% ऑफ ट्रेड। तो बेसिकली आपको समझ में आना चाहिए क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है, रिलेशन। इसके अलावा सप्लाई चेन मैनेजमेंट, ठीक है। अब इंडिया को मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया के पास जाना है, जापान के पास जाना है ट्रेड के लिए, मतलब तो, तो साउथ ईस्ट एशिया के थ्रू गुजरना पड़ेगा। तो एक प्रकार से सप्लाई चेन कनेक्टिविटी जो है उसमें इसका इंपॉर्टेंस है, ठीक। और इसके अलावा इंडिया ने ASEAN के साथ आपस में पार्टनरशिप भी कर रखी है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट वाला जो इंडिया का पोर्शन है, जो नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है, इसमें चूंकि कई ढेर सारे मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंडिया में मिलिटेंसी करके म्यांमार, थाईलैंड भाग जाते थे। तो एक प्रकार से इन्होंने कल्चरल, एक प्रकार से जो है जो टेररिज्म को वायलेंस के खिलाफ जो है कोऑपरेशन किया गया ASEAN के साथ कि अपना 2016 से 25 तक जो है किसी प्रकार के इस प्रकार के ट्रांस नेशनल, मतलब एक व्यक्ति जो है बाहर से आता है और यहाँ पे टेररिज्म करता है, भाग जाता है, उसको किस प्रकार से जो है कंट्रोल करना है, ठीक। बाकी कल्चरल कनेक्शन तो है ही कि जो अपना बुद्धिज्म है, मालूम है कि भाई इंडिया से ही जो है बाकी दुनिया में, चाहे चाइना हो चाहे साउथ ईस्ट एशिया हो, आप जाएंगे यहाँ इंडिया, अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं, गोरखपुर के आसपास से बिलोंग करते हैं, तो अगर आप कुशीनगर जाते हैं, ठीक है, जहाँ पे महात्मा बुद्ध जी का जो परिनिर्वाण स्थल है, ठीक है, तो अगर वहाँ पे आप जाते हैं तो आप देखेंगे कि भाई वहाँ कई टेम्पल्स जो हैं साउथ ईस्ट एशिया के बनाए गए हैं, चाहे थाईलैंड हो, ऐसे कई कंट्रीज हैं जिन्होंने वहाँ के टेम्पल बनाए हैं, तो उनकी काफ़ी आस्था है महात्मा बुद्ध में और बुद्धिज्म में। तो इंडिया से बेसिकली इस प्रकार से कनेक्टेड है कल्चरली, ठीक। तो था इतना मैंने बताया। इसके अलावा मुझे बताने के लिए ढेर सारी चीज़ें हैं। तो मैंने सबसे पहले बताया रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जो होता है, जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन होता है किसी प्रकार का, उसका काम होता है किस प्रकार से जो है रीजन में पीस बनाए रखना, सबसे पहली बात, ठीक है। अब ये आप समझिए कि भाई जो ASEAN है ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल रहा। ASEAN ऐसे सक्सेसफुल रहा कि ASEAN का सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल सक्सेस जो है वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को लेके है। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट समझते हैं कि मतलब एक कंट्री है दूसरी कंट्री है, ये आपस में जो है किस प्रकार से, किस प्रकार से जो है आपस में आ, किसी भी प्रकार का ट्रेड बैरियर, किसी भी प्रकार का ट्रेड बैरियर को कम करें, एक कंट्री दूसरे कंट्री से किस प्रकार से ट्रेड बैरियर को कम करें, तो उसको लेके जो है ASEAN काफ़ी सक्सेसफुल रहा। ASEAN ने क्या किया कि भाई अपना एक कॉमन मार्केट बनाया। ASEAN ने अपना एक कॉमन मार्केट बनाया, मतलब इतना बड़ा एक मार्केट अपना खुद का बना लिया कि भाई हम आपस में किसी प्रकार का मार्केटिंग करेंगे तो आपस में हम ट्रेड बैरियर नहीं, मतलब फालतू का हम टैक्स नहीं लगाएंगे, फालतू का हम कोई हर्डल या ग्लिच जो है आपस में इकोनॉमी में नहीं रखेंगे, फालतू का हम पेपर वर्क नहीं रखेंगे, फालतू का हम परमिशंस नहीं रखेंगे। तो आपस में एक कॉमन मार्केट की दिशा में काम किया कि भाई हम लोग जो है काफ़ी फ्री मार्केट रखेंगे, काफ़ी फ्री मार्केट रखेंगे। तो इनका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है 1992 में एक प्रकार से साइन हुआ था, ठीक है, जिसको ASEAN F F T A कहते हैं। और लगभग लगभग 8000 ऐसे सामान थे, 8000 आइटम्स थे जिस पे इन्होंने बिल्कुल से जो इंटरनल टैरिफ थी उसको ख़त्म ही कर दिया, ख़त्म ही कर दिया लगभग, समझ रहे हैं ना। इस प्रकार से देखा गया कि भाई ASEAN की जो इकोनॉमी है वो काफ़ी बूस्ट हुई, लगभग डबल और ट्रिपल हो गई। तो ASEAN एक सफल उदाहरण है कि किस प्रकार से रीजनली जो है आपस में कोऑपरेट करके जो है कोई भी कंट्री जो है या कोई भी कंट्री रीजन जो है आपस में किस प्रकार से डेवलप हो सकता है, किस प्रकार से डेवलप हो सकता है, ठीक। और इसी दिशा में 2007 में जो है 2007 में ASEAN ने चार्टर, ASEAN चार्टर ने ASEAN चार्टर साइन किया कि भाई पूरे के पूरे जो ASEAN कंट्री हैं वो एक सिंगल मार्केट की तरह ट्रीट की जाए। तो इंडिया भी इसीलिए ASEAN में इंटरेस्टेड है, क्योंकि इंडिया भी जो है इस प्रकार से इन सभी कंट्रीज के साथ जो है इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जो है इंडिया साइन करना चाहता है, ताकि भाई इंडिया का भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, ठीक है। अब आपको समझने की बात क्या है कि आपको जो है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें कुछ फैक्ट्स पता होना चाहिए, जो कि, जो कि मैंने बताया कि कौन-कौन सी कंट्री ASEAN में है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, हाल में समिट हुआ है, कहाँ हुआ है, कंबोडिया में हुआ है। इंडिया और ASEAN के कुल मिला के 30 साल हो गए, ठीक है, रिलेशनशिप में। इंडिया फिलहाल कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पे है, ठीक है, पार्टनरशिप पे ASEAN में 10 कंट्री हैं। ASEAN का हेडक्वार्टर, ASEAN का हेडक्वार्टर जो कि मैं बताना भूल गया, जकार्ता, ठीक है, इंडोनेशिया का कैपिटल है, ठीक है। तो ASEAN का हेडक्वार्टर कहाँ है, जकार्ता, ठीक। तो ये सभी पॉइंट्स आप ध्यान रखिएगा, आई होप। अब आइए, अब आइए ASEAN की तरह, ये ASEAN चूंकि साउथ ईस्ट एशिया में आ गया, ये पूरा का पूरा रीजन क्या है, साउथ ईस्ट एशिया, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया। लेकिन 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 एक ऐसा रीजन भी है जो कि साउथ एशिया कहलाता है, जो कि इंडिया में, जो कि जिसमें इंडिया आता है, ठीक है। अब साउथ एशिया जो है, ये सार्क, सार्क का फुल है, फुल फॉर्म है South Asian Association of, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक। अब सार्क के बारे में कुछ फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए, जो फैक्ट्स पहले इंपॉर्टेंस से पहले वो मैं बता दूं। इसमें कुल मिला के ऐसे 8 कंट्रीज हैं, तो मेंबर्स कितने हैं सार्क के, 8। तो 8 मेंबर्स हैं। नाम अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया 3 हो गए, नेपाल 4, भूटान 5, बांग्लादेश 6, श्रीलंका 7 और मालदीव 8, ठीक है। तो आपको पता चल गया सबसे पहली बात कि कुल मिला के इसमें 8 मेंबर हैं, ठीक। तो 8 मेंबर्स के नाम आपको याद होने चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, सार्क एस्टेब्लिश कब हुआ था, 1985 में, जब बेसिकली कोल्ड वॉर चल रहा था, कोल्ड वॉर जिस, जिस, जिस टाइम चल रहा था, तो उस समय बेसिकली जो है ये एस्टेब्लिश हुआ था। और आपस में रीजनली जो है, रीजनल पीस, रीजनल कोऑपरेशन के जो ऑब्जेक्टिव था, जो उद्देश्य था, उस बेसिस पे जो है ये डेवलप हुआ था। तो सब, सबसे पहले आपको ये बात समझ में आ गई भाई इसमें 8 ऑर्गेनाइजेशन है, 1985 में एस्टेब्लिश हुए थे और इसमें ये सभी के सभी आपको नाम याद होने चाहिए, ठीक है। तीसरी बात आपको क्या पता होना चाहिए, इसका हेडक्वार्टर। तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपको पता होना चाहिए काठमांडू, ठीक है। तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपको पता होना चाहिए कि सार्क जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। और दूसरी बात, इसका जो समिट है, पहला समिट, जो पहला समिट है जिसको सार्क चार्टर कहते हैं, पहला समिट, ठीक, ये कहाँ हुआ था, बांग्लादेश। तो बांग्लादेश में क्या हुआ था, पहला समिट हुआ था और इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपको पता होना चाहिए काठमांडू, जो कि नेपाल का कैपिटल है, जो कि नेपाल का कैपिटल है। तो वो पहला समिट बांग्लादेश, ढाका, ढाका चार्टर भी कहते हैं, और हेडक्वार्टर काठमांडू। तो ये सारे फैक्ट्स पता होना चाहिए। और लास्ट समिट जो हुआ था सार्क का, लास्ट समिट, ये पहला समिट ढाका चार्टर ढाका बांग्लादेश में हुआ था, हेडक्वार्टर काठमांडू है। लास्ट समिट जो हुआ था वो 2016 में एक प्रकार से होने वाला था नवंबर में, लेकिन 2016 में आपको पता होगा कि सितंबर के टाइम पे जो है उरी स्ट्राइक, जो उरी हुआ था, उरी आप में मूवी बनी होगी, क्योंकि उरी एक प्लेस है जहाँ पे इसे कुछ जो सोल्जर्स थे वो अपने बैरक में सोए हुए थे और उनकी एक प्रकार से जो है उनको गोली मार दी गई थी। तो जिसके बेसिस पे जो है इंडिया ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था, जिस पे मूवी बनी है उरी, ठीक है, और काफ़ी ये न्यूज में रहा था, आप लोग, आप सभी को पता होगा, आपने मूवी देखी होगी, ठीक। तो ये इंसिडेंट जब हुआ तो इंडिया का एक डिप्लोमेटिक स्टैंड ये था कि भाई हम किस प्रकार से रीजनली कोऑपरेट करें तुम्हारे साथ, जब तुम इस प्रकार की जो है स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म करते हो, वहाँ से आतंकवादी भेजते हो और हमारे देश में जो है सोल्जर्स और यहाँ के लोगों को एक प्रकार से हत्या करते हो। तो इंडिया का स्टैंड रहा जब जो लास्ट समिट, नाइनटीन समिट जो है सार्क का 2016 में हुआ था, होने वाला था, तो इंडिया का स्टैंड था भाई हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। तो इंडिया के साथ सॉलिडारिटी, एकता दिखाई नेपाल ने, भूटान ने, बांग्लादेश ने, श्रीलंका ने कि भाई इंडिया का एक प्रकार से सही है कि भाई जब तक आप काउंटर टेररिज्म आप जब तक आप खत्म नहीं करेंगे, काउंटर टेररिज्म की दिशा में काम नहीं करेंगे, तब तक हम लोग इस प्रकार से रीजनली कोऑपरेट नहीं कर सकते, सार्क का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। उत्तर प्रकार से एक प्रकार से सार्क जो है उसके बाद एक प्रकार से कोलैप्स ही हो गया, कोई ज़्यादा कोऑपरेशन नहीं है, ठीक है। तो आपको ये समझना होगा कि भाई एक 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 जो एसोसिएशन था वो था ASEAN, जिसके बारे में हम लोगों ने डिटेल से चर्चा की, जो कि काफ़ी सक्सेसफुल रहा, काफ़ी पहले 1967 में बना भी था, ठीक है। लगभग लगभग इसके अगर हम बोले तो 50 साल से ऊपर हो गए, लेकिन हाल जो उसके बाद एक ऑर्गेनाइजेशन बना सार्क, जिसका एक प्रकार से इंडिया मेंबर है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं रहा, ठीक। तो इसका क्या मतलब है, ये भी इसका सार्क का जो पर्पस था, South Asian Association of Regional Cooperation, इसका भी जो पर्पस था वो यही था कि किस प्रकार से जो है सोशल, कल्चरल, इकोनॉमिक आपस में कोऑपरेट करें, किस प्रकार से आपस में जो भी ट्रेड बैरियर्स हैं उनको कम किया जाए। जैसे कि 1993 में 1993 में जो भी सार्क मेंबर्स थे उन्होंने साइन किया था साउथ एशिया साफ्टा, तो south SAARC SAARC preferential trade agreement, SAARC preferential trade agreement. और 2004 में जो कि आपने बार बार Current Affairs पढ़ते होंगे, एक साफ्टा साइन हुआ था, South Asia free trade area, ठीक है। तो South Asia free trade area या एग्रीमेंट आप कह लीजिए, ये बेसिकली 2004 में साइन हुआ था कि भाई किस प्रकार से जो भी आठ मेंबर्स हैं, जो भी आठ मेंबर्स हैं वो आपस में किस प्रकार से ट्रेड बैरियर्स को कम करें। ट्रेड बैरियर्स का मतलब ये हुआ कि भाई एक देश से दूसरे देश में जब भी प्रोडक्ट्स जाते हैं उसमें कई प्रकार के बैरियर्स होते हैं, चाहे क्वालिटी वाइज हो, चाहे वहाँ के जो गवर्नमेंट या अथॉरिटी हो, दूसरी बात उस पर जो टैक्सेस लगाए जाते हैं, समझ रहे हैं ना, तो जो चार्जेस लगाए जाते हैं। अगर किसी भी कंट्री को, इंडिया को कोई भी प्रोडक्ट इंपोर्ट अगर नहीं करना है, इंडिया चाहता है कि भाई यहाँ डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर हो, तो उस पर ढेर सारे चार्जेस लगा सकता है इंडिया, ताकि वो महंगा हो जाए और कोई भी इंडिया में उसको ना खरीदे। तो इसी तरह इसी प्रकार से जो है आपस में ट्रेड को, मूवमेंट को वो करने के लिए, स्मूथ करने के लिए ये <clears throat> किया गया। और दूसरी बात आपको पता होना चाहिए कि इसके कोलैप्स होने की वजह से या सार्क सक्सेसफुल नहीं होने की वजह से काफ़ी नुकसान है। और इन देख सकते हैं इन सभी का बॉर्डर आपस में मिलता है, इसके बावजूद इन सभी का आपस में ट्रेड निकाला जाए तो only seven percent of South Asia total trade. तो साउथ एशिया में जो टोटल ट्रेड होता है, साउथ एशिया का जो टोटल ट्रेड है उसका सिर्फ सेवन परसेंट जो है ये ट्रेड है इन सभी का आपस में, समझ रहे हैं ना, तो कितना कम है पहली बात। दूसरी बात, almost twenty five percent of world population है इन सभी अगर आठ कंट्रीज का पॉपुलेशन मिला दिया जाए तो almost 25 percent of world population है। इसके बावजूद जो है इनके में ट्रेड रिलेशंस अच्छे नहीं है, कल्चरल कोऑपरेशन अच्छा नहीं है, सोशल सोशल रिलेशन अच्छे नहीं है। और दूसरी बात जो है, एक वर्ल्ड बैंक का डाटा कहता है कि इंडिया को बांग्लादेश में कुछ सामान भेजना है या बांग्लादेश को इंडिया में कुछ सामान भेजना है तो ऑलमोस्ट 50 अथॉरिटी के थ्रू जो है उसको जाना पड़ता है, ऑलमोस्ट 50 सिग्नेचर्स लगते हैं, ऑलमोस्ट 20 अथॉरिटी तो जाना पड़ता है, ऑलमोस्ट 50 सिग्नेचर रिक्वायर्ड होते हैं और लगभग लगभग कई दिन लग जाते हैं सिर्फ परमिशंस में, समझ रहे हैं ना। तो एक प्रकार से जो है ये क्या है, ट्रेड बैरियर्स ही तो हैं, ट्रेड बैरियर्स ही आपस में एक दूसरे पर भरोसा नहीं है, तो उसको किस प्रकार से बूस्ट किया जाए, तो इसके लिए काफ़ी प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे कलादान प्रोजेक्ट है। तो कलादान प्रोजेक्ट जो है वो इंडिया और म्यांमार को, को लेकर है। यहाँ पे सित्वे पोर्ट है, सित्वे पोर्ट म्यांमार का है, ठीक है। कलादान जो है ये रिवर है म्यांमार की, ठीक है। तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स हैं। बांग्लादेश के साथ काफ़ी प्रोजेक्ट्स हैं जो कि थ्रू सी हैं, थ्रू लैंड है, ठीक है। और जैसे इंडिया का मान लीजिए ये बंगाल है, कोलकाता है, ठीक है, और इससे यहाँ पे अपने को आ, मणिपुर, मिजोरम, तो यहाँ मिजोरम में कुछ पहुँचाना है तो थ्रू बांग्लादेश ईजी होगा। अगर हम इस प्रकार से जाएंगे तो क्या होगा, अपने को जो है फ्यूल ज़्यादा लगेगा, और डायरेक्टली हम इस प्रकार से भेजेंगे तो क्या होगा, फ्यूल कम लगेगा। इस प्रकार से जो है इंडिया रिलेशंस इंप्रूव करना चाहता है। और बाकी पाकिस्तान, जैसे इंडिया जो है अफगानिस्तान को काफ़ी सपोर्ट करना चाहता है, लेकिन पाकिस्तान यहाँ पे हर्डल बना हुआ है कि भाई अपने थ्रू हम कोई भी जाने नहीं देंगे, ठीक है। तो ये जो है अगर आपस में इस प्रकार से रिलेशंस अगर रहे तो फिर रीजनल कोऑपरेशन कम होगा, सेवन परसेंट ट्रेड ही रह पाएगा। और वही यही सभी यही कंट्री, यही जो सार्क की जो कंट्रीज हैं, ये जो भी <clears throat> बाहर की ऑर्गेनाइजेशन है, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा हैं, यूरोपियन यूनियन है, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल है, ब्रिक्स हैं, ये सभी सभी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। अभी इन सभी को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। आज हम लोग ने ASEAN और सार्क के बारे में देखा, इन सभी के बारे में भी जानना बहुत जरूरी है, जैसा कि मैं बताया हूँ। इन सभी को मैं कोशिश करूँगा कि एक वीडियो में कवर किया जाए, क्योंकि इन पे क्वेश्चंस बनते हैं, इसी को लेके मैंने ये डिस्कस किया है। तो सार्क को लेके चूंकि फेलियर मैंने चूंकि बताया कि इंडिया पाकिस्तान का तो रिलेशन है ही, दूसरा फेलियर का इशू ये है कि जो भी छोटी कंट्री है, जैसे नेपाल बहुत छोटी कंट्री है, भूटान छोटी कंट्री है, चाहे बांग्लादेश भी इंडिया के इंडिया के रिस्पेक्टिवली छोटी ही है, तो ये सभी इंडिया को, इंडिया का स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, इंडिया का पॉपुलेशन ज़्यादा है, इंडिया की इकोनॉमिक स्ट्रेंथ ज़्यादा है, इंडिया की एक प्रकार से आर्मी एयरफोर्स जो है ये काफ़ी स्ट्रांग है। तो इंडिया से एक प्रकार से ये डरती हैं कि भाई ये इंडिया को मज, मजबूत बना देंगी तो कल को इंडिया जो है इन पे किस प्रकार का एक प्रकार से इनके ऊपर ओवर कंट्रोल ना करे, इंडिया को, इंडिया जो है इनको ओवर कंट्रोल ना करे, उसको लेके भी जो है ये ठीक से कोऑपरेट करना नहीं चाहती हैं। तीसरा एक जो बड़ी समस्या है वो है चाइना। चाइना जो है इन सभी कंट्रीज को एक प्रकार से डेप्ट थ्रेट, डेप्ट जो डेप्ट एक प्रकार से देके, कर्ज देके इनको कंट्रोल की जाती है। तो अभी अभी जो सिचुएशन फिलहाल ऐसा है, अभी सिचुएशन ऐसा है कि तीन कंट्री श्रीलंका, पाकिस्तान और नेपाल। अफगानिस्तान तो वैसे भी कोई अच्छा नहीं चल रहा है। और इन तीन कंट्री की बात करें, ये तीनों तीनों डेप्ट ट्रैप में फंस गए हैं, मतलब एक प्रकार से कर्ज के जाल में जो है ये फंस गए हैं। किसके कर्ज के जाल में? चाइना कर्ज के जाल में। इसके अलावा यहाँ पे फूड इन्फ्लेशन, मतलब खाने पीने की प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई है, और दूसरी बात जो है यहाँ फ्यूल इन्फ्लेशन। तो श्रीलंका वाला आपको पता ही हुआ होगा भाई क्या हाल हुआ था। इस प्रकार से नेपाल का भी हालत यही है और पाकिस्तान का भी हालत यही है। और चूंकि इंडिया जो है इसका नेबर होते हुए भी, इंडिया जो है नेपाल के साथ अच्छा कल्चरल रिलेशन होते हुए भी चाइना जो है नेपाल पे धीरे धीरे ओवर कंट्रोल कर रहा है। ये सभी चीज़ें जो है वो अच्छी नहीं है, ठीक है। इसके अलावा इंडिया नेपाल का काला पानी डिस्प्यूट, जो कि आपको बिल्कुल पता ही होना चाहिए। आपसे एग्जाम में पूछ दे भाई काला पानी डिस्प्यूट किस दो कंट्री के बीच में है, तो आपको पता होना चाहिए। लिम्पियाधुरा, लिम्पियाधुरा जो है एक प्रकार से जगह है कुमाऊं रीजन में, ठीक है, कुमाऊं गढ़वाल रीजन एक प्रकार से उत्तराखंड का स्टेट है, ये वाला रीजन है, यहीं पे काला पानी लिम्पियाधुरा जो डिस्प्यूट है, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। लिपू लेख, लिपू लेख, ठीक है, तो ये सभी चीज़ें जो है आपको पता होनी चाहिए कि भाई टर्मिनोलॉजी किस लिए यूज होती है। तो ये सभी इंडिया नेपाल के रिलेशन को लेके है। यहाँ महाकाली रिवर है, ठीक है, यहाँ महाकाली रिवर है जिसका मेरे ख्याल से शारदा भी नाम है। तो ढेर सारी चीज़ें हैं, आपको सभी चीज़ें पता होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा मैं इस लेक्चर में बता भी नहीं सकता। तो मैंने आपको ये बताने की कोशिश की कि भाई सार्क जो है उतना सक्सेसफुल नहीं रह पाया ASEAN की जगह पे, और जो सार्क है उसके बारे में जो भी फैक्ट्स थे कि आठ आठ स्टेट हैं, नाइनटीन एटी फाइव में स्टेब्लिश हुआ था, पहला समिट जो है ढाका में हुआ था बांग्लादेश, इसका हेडक्वार्टर काठमांडू है, और रिसेंट में हाल में कोई समिट नहीं हो रहा है 2016 के बाद। और जो ये सभी रिलेशन हैं उसके बारे में उन्होंने चर्चा किया, पहली बात। इसके अलावा एक तापी पाइपलाइन आप सुनते होंगे, तुर्कमेनिस्तान यहाँ पे है, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान, और यहाँ पे चूंकि पंजाब, तो पंजाब में एक फजलिका जगह है, जो भटिंडा डिस्ट्रिक्ट है ना पंजाब का, वहीं पे एक फजलिका एक प्रकार से तालुका है, कह लीजिए टाउन है, तो फजलिका तक आता है ये तापी पाइपलाइन। तापी जो है गैस पाइपलाइन है, ठीक है, गैस पाइपलाइन है, जो कि ये भी प्रोजेक्ट नाइनटीन नाइन्टीज का ही है कि वहाँ से गैस पाइपलाइन को, इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव किया जाए, किस प्रकार से स्मूथ किया जाए, लेकिन अभी भी ये जो है ठीक से फंक्शनल नहीं है, ये भी फंक्शनल हुआ ही नहीं है, ठीक है। ये सभी जो है आपको पता होना चाहिए कि तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान गैस पाइपलाइन, ठीक है। आई होप जो है, इसके अलावा बी बी I N भी जब पढ़-, पढ़े होंगे कि बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, ये थ्रू मोटर, मतलब किस प्रकार से इनमें रोड कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और नेपाल। लेकिन इसमें से भूटान ने वापस ले लिया कि भाई हम क्या कहते हैं <laughs> इसमें कोऑपरेट नहीं करेंगे, तो अभी ये भी फंक्शनल ठीक से नहीं हो पाया है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आपको सभी कंसर्न्स पता होना चाहिए। बाकी और भी जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो भी रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उसके बारे में भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में चर्चा, चर्चा करेंगे अगर वो न्यूज में आएगा तो। और इस लेक्चर का मोटिव यही था, मैंने शुरुआत में बताया कि भाई ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, चाहे ASEAN हो गया, <clears throat> चाहे ये हो गया, चाहे ब्रिक्स हो गया, चाहे जी ट्वेंटी हो गया, चाहे जी, जी ट्वेंटी हो गया, जी सेवन हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल हो गया, ब्रिक्स हो गया, ठीक है, ये सभी जो हैं चाहे संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो इन सभी के बारे में आपको पता होना चाहिए। आज हम लोगों ने जो है ASEAN और SAARC के बारे में देखा। जब समय मिलेगा तो इन सभी पे भी लेक्चर बनाऊंगा, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं यूपीएससी पीसीएस, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसलिए मैं बार बार एम्फेसाइज कर रहा हूँ। तो हम लोग फिर से नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, ठीक है, और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद। लेक्चर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। बाय।